दोस्तो शाओ में ने लॉंच कर दिया है Redmi 7 और इसके बाद 7 सीरीज जो पूरी हो चुकी है मतली Redmi Note 7, Note 7 Pro और Redmi 7 तीनो जी हो है लॉंच हो चुके है अब इंडिया के अंदर भी बहुत जल्दी आने वाले लेकिन मैं इस वीडियो में आपको बताऊँ पूरी स्पेसिफिकेशन और Redmi 6 का एक कैसे एक सकसेसर है पूरी डिटेल में इस वीडियो में हम बात करेंगे मेरा नाम है संदीप और चानल का नाम है टेकवानी बिना वगगवाए वीडियो को फटा-फटा हम स्टार्ट करते हैं दोस्तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं डिस्पले के बारे में तो इसके अंदर आपको मिलने वाला है Dot Notch Display जो कि 6.26 इंचिस का डिस्पले आपको देखने को मिलने वाला है 720P के उपर ये चलता है यानि कि HD Plus डिस्पले आपको देखने को मिलेगा और साथ में इसके अंदर मिल जाती है आपको P2i coating यानि कि अगर water थोड़े से splash वगरा पढ़ते है तो ये phone को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुचाएंगी Gorilla Glass 5 का इसके अंदर आपको मिल जाता है protection और तीन color के अंदर आपके मिल जाएगा blue, black और red बात कर लेते हैं इसके processor के बारे में तो इसके अंदर आपको Snapdragon 632 का processor आपको मिलने वाला है Snapdragon 632 अगर बात करते हैं Redmi 6 के बारे में तो इसके अंदर आपको Helio P22 का processor मिलता था जो कि काफी अच्छा upgrade जो है वो Xiaomi ने इस model के अंदर कर दिया है तो 632 के अंदर आपको अच्छी gaming भी खेल पाएंगे, performance भी काफी आपकी अच्छी होने वाली है और variant के अगर बात करते हैं तो इसके अंदर आपको 3GB, 3GB और 4GB RAM वाले अगर 2GB RAM की बात करों तो 2GB RAM और 16GB के आपको storage देखने को मिलेगी 3GB के अंदर आपको 3GB RAM और 32GB storage मिलेगी और वहीं आपको 4GB RAM और 64GB storage का variant भी देखने को मिलेगा अच्छी बात यह है कि हर एक model के अंदर आपको 3 slot, triple slot जो है आपको मिलने वाला है तो आप जो है अलग से memory card भी लगा सकते हैं, 2 sim लगाने के बात अगर बात कर लेते हैं camera की तो rear में आपको dual camera setup मिलने वाला है 12MP प्लस 2MP का अगर मैं Redmi 6 की बात करता हूँ तो उसके अंदर आपको 12MP प्लस 5MP का setup जो है देखने को मिलता था लेकिन AI की support की वेसे जो processor जो है इसका है उसमें जादा अच्छी आपकी जो है pictures जो निकल के आ जाएगी अगर front camera की बात करता हूँ तो Redmi 6 के अंदर आपको 5MP camera मिलता था लेकिन वहीं आपको Redmi 7 के अंदर 8MP camera देखने को मिलेगा और काफी सारे beauty effects इसनने प्री installed है तो आपको शुरुबात से ही मतलगी काफी अच्छी selfie जो है कीचने को मिल जाएगी बात कर लेते हैं battery backup की तो इसनने आपको 4000 mAh की battery मिलने वाली है और अब क्यार ये दावा किया जा रहा है बड़े अराम से आप इसका battery backup जो है काफी अच्छा होने वाला है MIUI जो है इस तरीके से अपकी वारी उन्होंने optimize किया है की काफी अच्छा battery backup आपको देखने को मिल जाए और Android 9 जो है पाई का support के संदर आपको मिलने ही वाला है वहीं बात करते है Redmi 6 की तो उसंदर आपको 3000 mAh की battery थी जिसकी मैं हमीशा से शिकायत करता है 3000 mAh जो है वो बहुत कम है तो 3000 mAh से बढ़ा के Redmi 7 के अंदर इन्होंने 4000 mAh की battery कर दी है तो definitely battery backup और processor तो इन्होंने काफी अच्छा improve किया है तो उस पी अंदर तो आपको definitely improvement काफी अच्छी देखने को मिलेगी दोस्तो बात कर लेते हैं price की तो 2 GB RAM और 16 GB storage वाला जो variant है वो चाइना के अंदर 7100 रुपे के अंदर launch हुआ है मैं अगर Chinese currency से मैं convert कर दूँ तो सबसे अगर मैं बात करूँ अपने अगर मैं opinion की बात करूँ तो इसके अंदर 1200 वाला model लेने का कोई sense नहीं बनता है क्योंकि उसके अंदर आपको Redmi Note 7 मिल जाता है तो कोई sense नहीं है 7 के उपर जाने का इसके नीचे वाले जो दोनों model है वो आपको काफे aggressive pricing में मिल रहे हैं हाला कि चाइना के लिए आप इंडिया बहुत ही जादा important market है यह इसी बात से idea आप लगा सकते है कि Redmi Note 7 Pro जो है वो चाइना के अंदर आज लॉंच हो है जबकि इंडिया के अंदर काफे दिन पहले ही लॉंच हो चुका है लेकिन जो देखने मुझे बात आई कि जो इंडिया के अंदर जो model जो है 16,999 रुपे का है वो वहाँ पर 16,300 रुपे के साबसे लॉंच हो है तो ऐसे में एक डाउट मन के अंदर आता है कहीं ऐसा ना हो कि जो 7,100 रुपे अला model है कहीं इंडिया के अंदर 7,400 रुपे का लॉंच हो और 8,200 वाला जो मॉडल है वो शायद 8,999 रुपे का लॉंच हो जाए और 10,200 वाला जो 10,999 रुपे का हो जाए ऐसे में प्राइस काफी हाई चले जाएंगे मेरी परसनल ये उमीद है कि शायद ऐसा कुछ हो कि जो फोन है वो 6,999, 7,999 और 9,999 के अंदर लॉंच हो जाए तो तो मार्केट के अंदर डिफिनिटली धमाका हो जाएगा अब लास्ट में रैप अप करने से पहले मैं आपको बतायता हूँ कौन सी चीज है जो मुझे इस फोन में अच्छी लगी और किस चीज से आपको थोड़ी सी निराशा हो सकती है तो दोस्तो इस फोन के अंदर आपको एक प्रिमियम डिजाइन देखने को मिलने वाला है हीट अप जो है वो जल्दी हो जाएगा और जादा हीट अप हो जाएगा वैसे बिरने अगदर गर्मी थोड़ी सी जादा होती है तो यह थे मेरे अपने खुद की ओपिने दोस्तों उमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया हुगा इसी तरीके के डेली टेक वीडियो देखने के लिए चैनल के साथ बने रहेगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजेगा चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिजेगा मैं मिलता हूँ आप से जल्दी ही नेक्स वीडियो के अंदर